नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है LIFE LESSONS के माध्यम से अपने जीवन को सफल और सुगम बनाने वाले अपने अभियान में। साथियों, पिछली वीडियो में मैंने Laser Sharp Focus नामक पुस्तक का पार्ट वन कंप्लीट किया था। आज हम इस पुस्तक का part 2 कंप्लीट करेंगे। तो चलिए आज की चर्चा प्रारंभ करते हैं। मोटिवेशन। आजकल यह मान लिया गया है कि मोटिवेशन आपके गोल को सफल बनाने की सबसे आवश्यक चीज़ है, जबकि यह सत्य नहीं है। मोटिवेशन भरोसेमंद चीज़ नहीं है। मोटिवेशन फीलिंग के बारे में है। यह फीलिंग हर दिन बदलती रहती है। इसीलिए मोटिवेशन को सक्सेस के फाउंडेशन के रूप में इस्तेमाल करना मुश्किल है। आइए पता करते हैं कि आपके काम न करने के कारण मोटिवेशन की कमी है या नहीं। सबसे पहले आप अपने आप से सवाल कीजिए कि जो काम आपको पसंद है उसे करने के बजाय ये काम आप क्यों कर रहे हैं। दूसरा सवाल कीजिए, जो काम आप अभी कर रहे हैं उसे डिस्क्राइब कीजिए। अगर आप अपने काम से आलसी और बोर महसूस कर रहे हैं और आपको रिजल्ट की परवाह नहीं है तो हो सकता है आपको मोटिवेशन की कमी हो। हमेशा याद रखिए कि मोटिवेशन लगातार नहीं बनी रह सकती है। हो सकता है जब आपने काम शुरू किया हो तो आप बहुत एनर्जेटिक हों, लेकिन समय के साथ आप बोर महसूस कर रहे हों। इसीलिए आपको समझना होगा कि मोटिवेशन काम कैसे करता है। मनोविज्ञान की दृष्टि से मोटिवेशन दो तरह से काम करता है, इंट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक मोटिवेशन ऐसा फैक्टर है जो इंसान के अंदर से ही आती है। यह लंबे समय तक बनी रहती है और यह पावरफुल भी है। इंट्रिंसिक मोटिवेशन किसी चीज़ को लेकर आपका पैशन होता है, यह आपको सेटिस्फेक्शन की फीलिंग देता है और इसे आप कभी नहीं छोड़ते हैं। वहीं एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन बाहरी फैक्टर के कारण होता है, जैसे आप अपने असाइनमेंट इसलिए करते हैं क्योंकि आपको अच्छे मार्क्स चाहिए होते हैं। Laser Sharp Focus के लिए आपको दोनों तरह के मोटिवेशन की सही तालमेल की ज़रूरत है।
मान लीजिए किसी काम को करने से आपको इनाम और पैसा मिल रहा है, लेकिन आपको अंदर से खुशी नहीं मिल रही है, तो यह काम आपको ज़्यादा दिन तक मोटिवेट नहीं कर सकता है। इसीलिए अपने गोल को पाने के लिए आपको दोनों तरह के मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। तीसरा पॉइंट है योर माइंड। चिंता, एक्साइटमेंट और घबराहट आपको Laser Sharp Focus से दूर करती हैं। हमारे इमोशन बहुत ही पावरफुल होते हैं। यह आप जो करना चाहते हैं उसकी जगह दूसरी चीज़ों पर आपका ध्यान भटका सकते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप इमोशन का उपयोग अपने फ़ायदे के लिए भी कर सकते हैं। आप अपनी फीलिंग का इस्तेमाल करके लंबे समय तक फोकस पा सकते हैं। इसके लिए पाँच स्टेप्स बताए गए हैं। पहला, सबसे पहले ऑफिस के काम को ऑफिस में और घर के काम को घर में करें, अर्थात किसी निगेटिव इवेंट्स के बोझ को अपने दिल पर हावी ना होने दें। दूसरा, अपने दिमाग को पूरी तरह से शांत और खाली रखिए। इसके लिए आप वॉक कर सकते हैं, बुक पढ़ सकते हैं या म्यूजिक भी सुन सकते हैं। तीसरा है नींद। नींद हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आजकल कम सोना अच्छा माना जाता है या मेहनती होने की निशानी माना जाता है, जबकि यह गलत है। नींद की कमी आपको इमोशन पर कंट्रोल करने से रोकती है। जब आपके दिमाग को आराम की ज़रूरत हो, उसे आराम करने दीजिए। पंद्रह से बीस मिनट की पावर नैप आपको रिचार्ज कर सकती है। चौथा, आराम से काम कीजिए। जो चीज़ आपके लिए ज़रूरी नहीं है उसे दूर कर दीजिए, जैसे सोशल मीडिया। छोटी छोटी बातों पर ओवर रिएक्ट ना करें, यह आपकी बहुत सी एनर्जी ले सकता है। पांचवा, अपना काम शुरू करने से पहले इमोशनल डंप लीजिए, अर्थात उस समय चल रही अपनी फीलिंग्स को बाहर निकालिए। इसके लिए आप अपने किसी दोस्त की सहायता ले सकते हैं। दोस्त को बता दें कि आपको सिर्फ सुनना है, कोई कमेंट नहीं करना है। इसके अलावा आप डायरी लिख सकते हैं। जो चीज़ आप सोच रहे हैं उसमें लिखते जाएं। अगर आपका कंसंट्रेशन काम नहीं कर रहा है तो सबसे पहले आप अपने दिमाग को खाली कीजिए, अपने दिमाग को भटकाव से रोकिए। दिमाग में आने वाले विचारों को डायरी पर नोट कीजिए। अपने दिमाग को मनाइए कि आपका दिमाग भटकाव से कंसंट्रेशन की तरफ आना है।
फोकस या डेडिकेशन रहना यह एक ऐसी आदत है जिसकी आपको हर दिन प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। यह ऐसा है जैसे आपको शरीर को मजबूत करने के लिए रोज़ एक्सरसाइज करने की ज़रूरत पड़ती है। हम में बहुत पोटेंशियल है और अनगिनत मौके आपका इंतज़ार कर रहे हैं। इसीलिए हमें Laser Sharp Focus में रहना है और कभी हार नहीं मानना है। आप इस पुस्तक में बताए गए सिद्धांतों का पालन करते हैं तो सफलता आपके कदमों में होगी। धन्यवाद।